नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में 17 से 18 अगस्त के सभी शिफ्ट में पूछे गए science क्वेश्चन का एनालिसिस देखेंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि आपके आने वाले ग्रुप डी एग्जाम के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। दोस्तों पहला प्रश्न है, हाइड्रा में जनन विधि किस प्रकार होता है? हाइड्रा में जनन विधि किस प्रकार होता है? तो दोस्तों मुकुलन विधि द्वारा होता है और अलैंगिक जनन होता है। ठीक है, हाइड्रा में अलैंगिक जनन होता है मुकुलन विधि द्वारा। अब दोस्तों आगे के एग्जाम में पूछ सकता है कि किस जीव किस जीव में बहुविखंडन द्वारा प्रजनन करता है? कौन सा जीव जो है बहुविखंडन द्वारा प्रजनन करता है? तो प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम बहुविखंडन द्वारा प्रजनन कर सकता है, तो याद रखिएगा। फोटोग्राफी में किस एलिमेंट का उपयोग होता है? फोटोग्राफी में किस एलिमेंट का उपयोग होता है? सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग होता है। सिल्वर ब्रोमाइड का अनुसूत्र होता है ए जी बी आर. ठीक है, तो फोटोग्राफी में किस एलिमेंट का उपयोग होता है? सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग होता है। अब दोस्तों इसको भी ध्यान रखिएगा, A G C L horn silver, horn silver का उपयोग होता है, हॉर्न सिल्वर में उपयोग होता है ए जी सी एल। ठीक है, ए जी आई यानी सिल्वर आयोडाइड कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोग होता है। नाखून के सहाय के लिए silver nitride A G N O three का प्रयोग होता है। ठीक है, तो सभी को याद रखिएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, पानी जमीन के अंदर किस प्रक्रिया से जाता है? पानी जमीन के अंदर किस प्रक्रिया से जाता है? इनफिल्ट्रेशन द्वारा, इनफिल्ट्रेशन द्वारा पानी जमीन के अंदर जाता है। ठीक है, फ्यूज तार किस मिश्र धातु का बना होता है? फ्यूज तार जो है किस मिश्र धातु का बना होता है? पीबी प्लस एस एन यानी लेड प्लस टीन। ठीक है, अब दोस्तों इसको भी ध्यान रखिएगा कि पीतल, पीतल कॉपर प्लस जिंक का बना होता है, कांसा कॉपर और एसएन का बना होता है यानी तांबा और टिन का। ठीक है, जर्मन सिल्वर कॉपर जिंक और निकेल का बना होता है। ठीक है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट, विद्युत बल्ब का फिलामेंट पतला और लंबा क्यों होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट पतला और लंबा क्यों होता है? उच्च प्रतिरोध के कारण होता है। उच्च प्रतिरोध के कारण विद्युत बल्ब का फिलामेंट पतला और लंबा होता है। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, ओम का नियम क्या है? ओम का नियम क्या है दोस्तों? V is equal to I R. Ohm का नियम क्या है? V is equal to I R, जहाँ V क्या है? वोल्टेज है, I current है और आर क्या है दोस्तों? रेसिस्टेंट है। ठीक है, पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए काम कौन करता है? पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए काम कौन करता है? शैवाल और लाइकेन। शैवाल और लाइकेन दोस्तों पर्यावरण को स्वच्छ बनाने के लिए काम करता है। ठीक है, दूषित जल से कौन सा रोग फैलता है? दूषित जल से कौन सा रोग फैलता है? टाइफाइड। ऑप्शन में दिया था टाइफाइड। ठीक है, टाइफाइड हो जाएगा। पौधे गैस, पौधे गैस कैसे एक्सचेंज करता है? पौधे गैस को कैसे एक्सचेंज करता है? तो गार्ड सेल के द्वारा, गार्ड सेल के द्वारा, गार्ड सेल के द्वारा। ठीक है, आगे देखते हैं ध्वनि किसमें गमन नहीं करता है? ध्वनि किसमें गमन नहीं करता? निर्वात में गमन नहीं करता है। ध्वनि किसमें गमन नहीं करता? निर्वात में नहीं करता है। दोस्तों निर्वात में प्रकाश का गति क्या होता है? थ्री गुने टेन टू पावर एट होता है, तो इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Acquired immunodeficiency syndrome. Acquired immunodeficiency syndrome AIDS का फुल फॉर्म होता है। अब दोस्तों एलिसा जांच के द्वारा एड्स का पता लगाया जाता लगाया जाता है, ठीक है। एलिसा जांच द्वारा एड्स का पता लगाया जाता है, तो याद रखिएगा। एड्स बीमारी एच I V virus के द्वारा होता है। एड्स बीमारी जो है दोस्तों एच I V virus के द्वारा होता है। अब एच I V का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? Human immunodeficiency virus, human immunodeficiency virus, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है न्यूलैंड्स द्वारा खोजे गए प्रथम और अंतिम तत्व कौन सा है? न्यूलैंड्स द्वारा खोजे गए प्रथम और अंतिम तत्व कौन सा है? तो प्रथम तत्व दोस्तों हाइड्रोजन है और अंतिम तत्व थोरियम है। अंतिम तत्व तो दोस्तों थोरियम है और प्रथम तत्व हाइड्रोजन है। अब दोस्तों अष्टक का नियम, अष्टक का नियम किसने दिया? तो दोस्तों अष्टक का नियम न्यूलैंड ने दिया। अष्टक का नियम न्यूलैंड ने दिया। और दोस्तों डो डोबेराइनर ने दिया दोस्तों त्रिक का नियम, त्रिक का नियम दिया, ठीक है। त्रिक का नियम दिया था डोबेराइनर ने और अष्टक का नियम न्यूलैंड ने दिया, ठीक है। बल का फार्मूला क्या होता है? बल बराबर क्या होता है? यानी ए बराबर ए में होता है, जहाँ एम क्या है? द्रव्यमान है, ए क्या है? त्वरण है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल से संबंधित तत्व कौन सा है? क्लोरोफिल से संबंधित तत्व कौन सा है? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम दोस्तों क्लोरोफिल से संबंधित तत्व है, ठीक है, मैग्नीशियम याद रखिएगा। सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? जो दोस्तों सभी को रक्त दे सकता है, तो रक्त समूह ओ है, रक्त समूह ओ है, ठीक है। और सर्वग्राही, सर्वग्राही ए बी है, सर्वग्राही रक्त समूह ए बी है। दोस्तों रक्त परिसंचरण की खोज किसने किया? रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे ने किया। रक्त परिसंचरण का खोज विलियम हार्वे ने किया। और दोस्तों रक्त समूह का खोज किसने किया? तो रक्त समूह का खोज लैंड स्टीनर ने किया। रक्त समूह का खोज लैंड स्टीनर ने किया। तो सभी को याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, क्वेश्चन है धावन सोडा का अनुसूत्र क्या है? धावन सोडा यानी धोने वाला सोडा का अनुसूत्र क्या है? तो N A two C O three ten H two O, ten H two O, sodium carbonate, sodium carbonate धोने वाला सोडा का अनुसूत्र है, ठीक है। N A two C O three ten H two O याद रखिएगा। अब दोस्तों इन सभी को याद रखिएगा भी। Baking soda, baking soda sodium bicarbonate N A H C O three, N A H C O three, ठीक है। Caustic soda, caustic soda sodium hydroxide N A O H, N A O H.
बुझा चूना, बुझा चूना दोस्तों calcium hydroxide C A O H के होल ट्वाइज, ठीक है, सी ए ओ एच के होल ट्वाइज बुझा चूना का अनुसूत्र होता है। बिना बुझा चूना, बिना बुझा चूना कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, बिना बुझा चूना कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, ठीक है। Bleaching powder, bleaching, bleaching powder calcium oxychloride, calcium oxychloride C A O C L two, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है जिप्सम को गर्म करने पर क्या मिलता है? जिप्सम को गर्म करने पर क्या मिलता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस। जिप्सम को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है, ठीक है। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का अनुसूत्र होता है C A S O four half H two O calcium sulphate, ठीक है। आगे देखते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशियम किसे कहा जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशियम किसे कहा जाता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को मिल्क ऑफ मैग्नीशियम कहा जाता है, ठीक है। गैल्वेनीकरण में किस धातु का प्रयोग होता है? गैल्वेनीकरण में किस धातु का प्रयोग होता है? जिंक, जस्ता का प्रयोग होता है, ठीक है। आगे देखते हैं रक्त स्कंदन के लिए आवश्यक विटामिन कौन सी है? रक्त स्कंदन के लिए आवश्यक विटामिन कौन सी है? विटामिन के। रक्त स्कंदन के लिए आवश्यक विटामिन कौन सी है? विटामिन के है, ठीक है। अब दोस्तों सभी विटामिन का रासायनिक नाम और रोग देख लेते हैं। दोस्तों विटामिन बी और के दोस्तों और ई पूछ लिया गया है, किसी का रासायनिक नाम पूछा है तो किसी का इससे कमी होने से रोग पूछा गया है, तो सभी को ध्यान रखिएगा, आगे की एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों विटामिन ए, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है और विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, ठीक है। विटामिन बी, विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमिन होता है और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी बारह, विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन, साइनो, साइनोकोबालामिन, ठीक है। इसका विटामिन बी बारह की कमी से एनीमिया रोग होता है, ठीक है। विटामिन सी, विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है अस्कॉर्बिक एसिड, अस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, मसूड़े में खून विटामिन सी की कमी से आता है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। विटामिन डी, विटामिन डी के रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरोल, विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरोल होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेटस रोग होता है, ठीक है। विटामिन ई, विटामिन ई की रासायनिक नाम होता है टेकोफेरोल, विटामिन ई का जो दोस्तों रासायनिक नाम टेकोफेरोल होता है और इसके कमी से होने वाला रोग जनन शक्ति का कम होना, जनन शक्ति का कम होना, ठीक है। विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन, विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन होता है और दोस्तों विटामिन के के कमी से रक्त का थक्का न बनना, ठीक है, सभी को ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन है, फ्लोएम पौधे को पत्तियों तक भोजन पहुंचाने का दिशा क्या है? फ्लोएम पौधे के पत्तियों तक भोजन पहुंचाने का दिशा क्या है? तो दोस्तों फ्लोएम जो है पत्तियों तक भोजन पहुंचाने का दिशा बाई डायरेक्शन होता है, यानी एक, एक दिशा से अधिक होता है, ठीक है, बाय बाई डायरेक्शन द्विदिशीय, ठीक है। लेकिन दोस्तों जाइलम, जाइलम पौधे में जल और खनिज का परिवहन एक ही दिशा में परिवहन करता है, सिर्फ एक ही दिशा में करता है, ठीक है। फ्लोएम जो दोस्तों बाई डायरेक्शन और जाइलम दोस्तों एक दिशा में होता है, ठीक है। फ्लोएम का काम क्या है? तो पत्तियों तक भोजन पहुंचाना, और जाइलम का काम क्या है? तो पौधे में जल और खनिज का पहुंचाना, ठीक है। आगे देखते हैं, फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग होता है? फलों को पकाने के लिए किस गैस का उपयोग होता है? एथिलीन, एथिलीन का उपयोग होता है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, मीथेन का अणुसूत्र क्या है? मीथेन का अणुसूत्र क्या है? C H four. मीथेन का अणुसूत्र क्या है? सी एच फोर है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों मीथेन को मार्श गैस तथा दलदली गैस भी कहते हैं। मीथेन को मार्श गैस तथा दलदली गैस भी कहते हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। एल्केन, एल्केन का सूत्र होता है C N H two N plus two, alkane होता है C N H two N plus two. और दोस्तों एल्केन संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, ठीक है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। एल्किन, एल्किन का दोस्तों C N H two N होता है, एल्किन का C N H two N होता है, एल्काइन का C N H two N minus two होता है, ठीक है। और दोनों दोस्तों असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, ठीक। सबसे अधिक क्रियाशील, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सा है? पोटेशियम। सबसे अधिक क्रियाशील धातु पोटेशियम है दोस्तों। और सबसे भारी धातु बोलेगा तो ओसियम, भारी धातु ओसियम है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है वन एच पी यानी एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है? सात सौ छियालीस वाट। वन एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट। अब दोस्तों पावर बराबर फार्मूला याद रखिएगा, वर्क बटा टाइम होता है, इस फार्मूला को भी याद रखिएगा, आगे पूछ सकता है, या तो इससे न्यूमेरिकल पूछ सकता है या तो ये फार्मूला पूछ सकता है। पावर बराबर वर्क बटा टाइम, वर्क बटा टाइम, ठीक है, कार्य बटा समय। निम्न में से कौन सा अजैविक घटक है? दोस्तों निम्न में से कौन सा अजैविक घटक है? ऑप्शन में दिया था मृदा, मृदा हो जाएगा। जैविक घटक किसको कहते हैं? तो जीव जंतु पेड़ पौधे को जैविक घटक कहते हैं, और इसके अलावा दोस्तों अजैविक घटक होता है, ठीक है। ईईजी, ईईजी से शरीर के किस अंग की जांच की जाती है? ईईजी से शरीर के किस अंग की जांच की जाती है? मस्तिष्क, मस्तिष्क की जांच की जाती है, ठीक है। और दोस्तों पूछेगा ईसीजी से, ईसीजी से शरीर के हृदय अंग की जांच की जाती है, ईसीजी से शरीर के हृदय की अंग की जांच की जाती है और ईईजी से मस्तिष्क की जांच की जाती है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं लेंस की क्षमता क्या है दोस्तों? लेंस की क्षमता क्या है? तो दोस्तों लेंस की क्षमता P से डिनोट करते हैं, P बराबर होता है वन बाई एफ, एफ क्या है? फोकस दूरी। तो लेंस की क्षमता बराबर वन बटा एफ होता है। अब दोस्तों लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? डायोप्टर होता है, जिसको डी से डिनोट करते हैं, डायोप्टर, ठीक है। तो याद रखिएगा। लेंस की क्षमता पॉजिटिव में यदि रहेगा तो उत्तल लेंस, उत्तल लेंस में दोस्तों पॉजिटिव सॉरी लेंस की क्षमता यदि पॉजिटिव रहेगा तो उत्तल लेंस होगा और नेगेटिव में रहेगा तो अवतल लेंस होगा, ठीक है। लेंस की क्षमता यदि पॉजिटिव रहेगा तो उत्तल लेंस होगा, नेगेटिव रहने पर अवतल लेंस होता है, ठीक है। तारों को क्यों टिमटिमाते हैं? तारा क्यों टिमटिमाते हैं? तो अपवर्तन, प्रकाश के अपवर्तन के कारण तारा टिमटिमाता है, ठीक है। हीरा का चमकना, हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन, हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। आकाश नीला दिखाई, नीला रंग दिखाई देता है, क्यों? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ठीक है। दोस्तों आपको एक बात बताते हैं, एक ट्रिक बताते हैं, इसको तीनों याद रखिएगा पकड़ने का। अगर दोस्तों चमकने का बात कहीं भी बोला जाए, चमकने की बात किया जाए तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन मारिएगा, ठीक है। यदि रंग यानी कलर की बात किया जाएगा तो प्रकाश की प्रकीर्णन मारिएगा, ठीक है। और इसके अलावा यदि दोस्तों टिमटिमाना है, टेढ़ा मेढ़ा ऊंचा नीचा कोई भी चीज़ वस्तु दिखाई देता है, गहराई से कम गहराई से ऊंचा दिखाई देता है, कुछ भी पूछेगा तो आप मारिएगा प्रकाश के अपवर्तन। चमकने का बाद पूर्ण आंतरिक परावर्तन और रंग की बात किया जाए, कलर की बात किया जाए तो प्रकाश के प्रकीर्णन, ठीक है। तो इस तरह से याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है लैशमैनिया परजीवी, लैशमैनिया परजीवी से कौन सा रोग होता है? लैशमैनिया परजीवी से कौन रोग होता है? कालाजार। कालाजार दो, दोस्तों लैशमैनिया परजीवी से होने वाला रोग है कालाजार, ठीक है। और इसका कौन सा वाहक मच्छर है दोस्तों? बालू मक्खी। बालू मक्खी को काटने से कालाजार होता है, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। पेसमेकर का संबंध, पेसमेकर का संबंध हृदय से है। पेसमेकर का समय संबंध किससे? हृदय से है। स्नेल का नियम क्या है? स्नेल का नियम mu equal to sine I बटा साइन आर. म्यू जो दोस्तों क्या है? तो म्यू अपवर्तनांक है, साइन आई आपतन कोण और साइन आर दोस्तों परावर्तन कोण है, तो साइन आई बटा साइन आर होता है, ठीक है। उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा है दोस्तों, इसलिए ध्यान दीजिएगा। सभी सभी लेंस के बारे में बताते हैं, दर्पण और लेंस दोनों के बारे में बताएंगे। तो उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब दोस्तों वास्तविक और उल्टा होता है। उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लिया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं। अब दोस्तों सभी को देखते हैं। उत्तल लेंस में अगर उत्तल लेंस में एक जगह तो दोस्तों वास्तविक और उल्टा बनता है, लेकिन एक जगह यदि वस्तु फोकस और प्रकाशीय केंद्र के बीच रखा जाएगा तब दोस्तों आभासी और सीधा बनेगा, ठीक है। दो प्रकार के बनता है, जब फोकस और प्रकाशीय केंद्र के बीच वस्तु रखा जाएगा तो आभासी और सीधा बनेगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अवतल लेंस में बना प्रतिबिंब हमेशा आभासी और सीधा होता है। अवतल लेंस में हमेशा एक ही प्रतिबिंब बनता है दोस्तों, हमेशा आभासी और सीधा बनता है, ठीक है। अवतल दर्पण, अब दर्पण की बात करते हैं तो अवतल दर्पण में बना प्रतिबिंब दोस्तों वास्तविक और उल्टा होता है। जब दोस्तों वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच हो, अवतल दर्पण में जब वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच हो तो सीधा और आभासी बनेगा, ठीक है। उत्तल दर्पण से बना प्रतिबिंब दोस्तों हमेशा इसमें क्या होता है, सीधा और आभासी बनेगा, ठीक है। उत्तल दर्पण से बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा और आभासी बनेगा। आवर्धन, आवर्धन बराबर दोस्तों आवर्धन एम बराबर होता है माइनस भी बटा यू, क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। आवर्धन एम बराबर माइनस भी बटा यू, ठीक है। अब दोस्तों आवर्धन नेगेटिव जब होगा, जब कब होगा, तो नेगेटिव होगा जब वास्तविक और प्रतिबिंब उल्टा बनेगा तब, पॉजिटिव, पॉजिटिव में होगा जब, जब दोस्तों काल्पनिक अन्याभासी और सीधा होगा तब, ठीक है। आगे देखते हैं दर्पण सूत्र, दर्पण सूत्र को भी याद रखिएगा, या तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ सकता है या तो फार्मूला डायरेक्ट पूछ सकता है। तो वन बटा भी प्लस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, वन बटा भी प्लस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ। भी क्या है दोस्तों, प्रतिबिंब की दूरी, यू क्या है वस्तु की दूरी, एफ क्या है फोकस दूरी, ठीक है। लेंस का सूत्र होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ, ठीक है। तरंग की गति, तरंग की गति भी, भी बराबर होता है दोस्तों एन लैम्डा, भी बराबर एन लैम्डा, एन क्या है दोस्तों आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी है, और लैम्डा वेवलेंथ यानी दोस्तों तरंग दैर्ध्य है, ठीक है। आगे देखते हैं। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ देख लेते हैं, इससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसलिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसको भी याद रखिएगा। तो न्यूलैंड अष्टक के नियम को विकसित किया है। न्यूलैंड के समय कितने तत्वों ज्ञात था, छप्पन तत्व। इन्होंने तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया। सबसे कम परमाणु द्रव्यमान वाले तत्व हाइड्रोजन से शुरू कर थोरियम तत्व तक समाप्त किया। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है। हाइड्रोजन पहला तत्व और अंतिम तत्व थोरियम है, यानी हाइड्रोजन से शुरू किया और थोरियम तत्व तक समाप्त किया। न्यूलैंड के आवर्त तालिका में तत्वों को कोबाल्ट और निकेल, कोबाल्ट और निकेल को हाइड्रोजन के साथ रखा गया है। न्यूलैंड के अष्टक नियम केवल कैल्शियम तत्व तक लागू होता है, ठीक है, कैल्शियम तत्व तक लागू होता है। आगे देखते हैं। अब दोस्तों आवर्त सारणी का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आवर्त सारणी का आविष्कार मेंडलीफ ने अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किया। आवर्त सारणी का आविष्कार मेंडलीफ ने अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किया। इन्होंने तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया। मेंडलीफ ने अपना काम शुरू किया, उस समय तिरसठ तत्व ज्ञात थे। तिरसठ तत्वों में दोस्तों दो तत्व गैलियम और जर्मेनियम, गैलियम और जर्मेनियम की खोज नहीं की गई थी, ठीक है।
मेंडलीफ द्वारा बनाए गए आवर्त सारणी में नौ आवर्त और सात, नौ वर्ग और सात आवर्त है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, नौ वर्ग और सात आवर्त। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कोबाल्ट को दोस्तों निकेल से पहले दिखाई देता है, कोबाल्ट दोस्तों निकेल से पहले दिखाई देता है मेंडलीफ के आवर्त सारणी में, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया है, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में, ऑप्शन सी परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया गया है, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं दोस्तों, इसको भी याद रखिएगा। आधुनिक आवर्त सारणी में कुल 118 तत्व खोज किया गया है, जिसमें धातुओं की संख्या इक्यानवे है, अधातु 20 है और उपधातु दोस्तों सात है। आधुनिक आवर्त सारणी संख्या, आधुनिक आवर्त सारणी में सभी तत्वों को चार ब्लॉक में बांटा गया है, S P D F, S P D F. अब दोस्तों एस ब्लॉक वर्ग एक और दो में रखा गया है, एस ब्लॉक वर्ग तेरह से अठारह में पी ब्लॉक, वर्ग तीन से बारह तक डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक में दोस्तों लेंथेनाइड और एक्टिनाइड श्रेणी के तत्व रखा गया, ठीक है। एफ ब्लॉक में लेंथेनाइड और एक्टिनाइड श्रेणी के तत्व रखा गया है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी के में कितने वर्ग और कितने समूह होते हैं? सात आवर्त होते हैं, सात आवर्त होते हैं और अठारह वर्ग होते हैं, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। आगे भी दोस्तों इसी तरह से एनालिसिस क्वेश्चन लाते रहेंगे, ठीक है। जय हिंद।